नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आसीस और आप देख रहे हैं लाल नोवेल चैनल दोस्तों आज मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ कि अगर आप एक कंपनी में काम कर रहे हैं या तो आपकी खुद की अगर कंपनी है कोई बिजनेस है उसमें एक्सपेंसिस बहुत ही देखेंगे तो आपकी प्रॉफिट कम होते जाएगी अगर हमें एक्सपेंस पर कंट्रोल करने हैं कि हमारे कितने एक्सपेंस हो रहे हैं हमें एक ही बार में वो सारे दिख जाए और हम चाहें जिस पर कंट्रोल करना उस पर कंट्रोल कर सकें तो हम कैसे करेंगे अभी अगर आपको माली जी इसमें expense report अगर देखनी है तो आप profit and loss account में जाएंगे यहाँ पर direct expense आपके क्या है आप वो देखेंगे indirect expense क्या है आपको वो दिखेगा आप यहाँ से आप निकालेंगे कि हमारे count expenses कम है count से ज्यादा है और कई बार क्या होता है कई सारे lasers भी खुल जाते हैं न यहाँ पर यहाँ बटन दिख रही होगी expenses report करके आप यहाँ पर जैसे ही जाएंगे यहाँ पर आपको सारे expenses आपको एक line में दिखेंगे और आप यहाँ पर जैसे माली जी किसी आपको detail चाहिए किसी भी expense का आपको detail देखना है कि हमें कौन से voucher में यह हमारा voucher नमबर आ र दिखा देता हूँ तो इसके लिए दोस्तों एक TDL है हमारे पास में Expense Report करके यह TDL फाइल है टेक्स्ट में बनी हुई है इसको आप अपने हिसाप से Modified भी कर सकते हैं तो इसको करना क्या है में इस पर Right Click करना है इस फाइल पे इसके प्रॉपर्टी में जाना है और Security में जाके हम इसका पत कॉपी करेंगे Control-C करके और वह आपस हम Tally में जाएंगे Tally में जाने के बाद में आपको F-Troll में जाना है Configure में और F-Troll में जाने के बाद में आपको Product and Feature में जाना है यहाँ पे आप Manage Local TDL पे जाएंगे या F-4 पेस्ट करेंगे और यहाँ पे आपको Paste कर देना है Paste करके आप Save कर लेंगे तो Starting में ही यह बटन आपको दिखनी लगेगी और यहीं से आप आपकी सारी Report Expenses की आप देख सकते हैं और Manage कर सकते हैं तो कौन से मंत में कितना Expense आपका हो रहा है माल लीजे आपका November में कम था अभी अचानक December में बढ़ गया Expense तो आप इसको Control कर सकते हैं तो मैं इसका Link आपको दे रहा हूँ Download आप करिए और Use करिए बहुत ही बढ़िया चीज है यह वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका धन्यवाद प्लीज लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लिजे क्योंकि आगे भी ऐसी बहुत सारी वीडियो जाने वाली है थैंक यू